इसराइल और फिलिस्तीन की बीच संघर्ष लगातार बढ़ता जा रहा है फिलिस्तीन के चरमपंती संघठन हमास के हमले के बाद इसराइल ने युद्ध का ऐलान कर दिया है इसराइल की ओर से गाजा पट्टी में हमास के ठिकानों पर बंबारी कर उन्हें धुस्त किया जा रहा है इस संघर्ष में अभी तक 1100 से जादा लोगों की जान जा चुकी है और ये जंग कहां जाका रुकेगी फिलहाल ये कहना मुश्किल है इसराइल और हमास के बीच जारी संघर्ष को लेकर दुनिया बटी हुई नजर आ रही है कोई देश इसराइल का समर्थन कर रहा है तो कोई फिलिस्तीन के साथ खड़ा हो गया है तो वहीं भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने इसराइल के साथ एक जुटता दिखाने की बात कही है इसराइल के विदेश मंत्राले ने दावा किया है कि 84 रास्ट्रों ने उनके समर्थन में बयान जारी किये है साथ ही इसराइल का दावा है कि ये राश्ट्र हमास के हमलों की निंदा भी कर रहे हैं इधर मद्धिपूर्व के कई देश इसराइल पर किये गए हमले को सरा रहे हैं कहा जा रहा है कि हमास ने इरान की मदद से इसराइल में तबाही मचाई है इस्राइल का कौन कौन दे रहे हैं समर्थन अमेरिका इस संगर्ष के समय में इस्राइल के साथ खड़ा नजर आ रहा है राश्ट्रुपती जो बाइडिन ने कई सैन्न हत्यार इस्राइल के लिए रवाना किये हैं ब्रिटन के प्रधानमंत्री रिशी सुनक भी साथ देने की बात कर चुके हैं और शान्ती की अपील की है फ्रांस के राश्ट्रुपती एमेनुएल मैंक्रो ने हमलों की निंदा की है और समर्थन का वादा किया है आस्ट्रिया ने इस्राइल के साथ खड़े होने की बात कही है साथ ही संगर्ष में आम नागरिकों को नुकसान नहीं पहुचाने की अपील की है प्रधानमंत्री एंथनी अलबानीज ने हमास के हमले की निंदा की है नौर्वे ने भी फलिस्तिनी समू की तरफ से किये गए हमले की निंदा की है इसके अलावा आस्ट्रिया जर्मनी कनाड़ा पॉलिंड स्पेन और यूरोपिय संग भी इस्राइल के समर्थन में नजर आ रहा है हमास के समर्थन में ये देश खबर है कि इसराइल के खिलाफ हो रहे हमलों में इरान समर्थित हिजबुल्ला भी शामिल है इरान के राश्ट्रपती इबराहिम रईसी भी फलिस्तिनी समू के हमले की तारीफ कर रहे है डक्षन अफरिका भी फलिस्तिन के साथ खड़ा नजर आ रहा है यमन के विद्रोही संगठन हैती ने इस जिहादी अभियान में हमास का साथ देने की बात कही है साथी अरब ने इस युद्ध को तुरंत रोकने की अपील की है कहा जाता है कि साथी अरब और इसराइल की बीच संबंद सामान ने होने में फिरिस्तिन तनाव बड़ा मुद्ध बना हुआ है कतर ने इस हिंसा का जिम्मदार इसराइल को ही बताया है भारत का क्यामत भारती विदेश मंतराले की तरफ से आधिकारिक तोर पर अब तक बयान जारी नहीं हुआ है जबकि प्रधान मंतरी मूती इस हमले पर हैरानी जाहिर कर रहे हैं उन्होंने इसराइल में हुई इस तबाही को आतंक वादी हमला बताया है उन्होंने इसराइल के साथ एक जुटता दिखाने का फैसला किया है